आज बनाएँगे मटरी की एक ऐसी रेसिपी जिसे आप बनाकर महीनों स्टोर कर सकते हैं। बिल्कुल खस्ता परतदार ज़बरदस्ती मटरी है, चाय के साथ में बहुत अच्छी लगती है या चलती फिरती छोटी मोटी भूख के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। एक बार ज़रूर बनाइएगा। इसे बनाने के लिए फ्रेंड्स हमें ना आटा और मैदा मिलाकर लेना है। तो एक कप आटा और एक कप मैदा ले रही हूँ मैं और इसी के साथ मैं इसमें डालूँगी कलौंजी जो कि काले तिल आते हैं, इसे हमें डाल देना है एक छोटे चम्मच, जिससे फ्लेवर और कलर बहुत अच्छा आता है। साथ ही इसमें हमें एक चम्मच नमक डालना है और एक चम्मच ही हमें इसमें अजवाइन डालनी है। अजवाइन को थोड़ा क्रश कर कर डालें, जिससे फ्लेवर ना बहुत अच्छा आए और खुशबू इसमें बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है अजवाइन की। इसी के साथ हमें आधे छोटे चम्मच साबुत ज़ीरा भी डालना है। ज़ीरा को भी इसी तरह से क्रश कर कर डालना है, जिससे खुशबू निकल कर आए। अब इसमें हमें वन फोर्थ कप के लगभग डालना होगा घी। मैंने यहाँ पे घी इस्तेमाल किया है क्योंकि घी से मोयम ज़्यादा अच्छा लगता है और बिल्कुल खस्ता परतदार मटरी बनती है। तो बस यहाँ पे इसे अच्छे से डालकर मिला लें और जब तक मिलाएँ, जब तक जो है ना आटे का जो टेक्सचर है वो कलर वो चेंज नहीं हो जाए तो थोड़ा दानेदार जैसा, थोड़ा सा अलग टेक्सचर का हो जाता है, तब तक आपको मलते रहना है क्योंकि इसी वजह से आपकी जो मटरी है ना वो बिल्कुल खस्ता बनेगी और परतदार बनेगी और अच्छी सी लगेगी। वरना कम अगर मोयम डलेगा और उसको मलेंगे नहीं आप तो अच्छा नहीं बनेगा ये। अब हमें जो इसका नेक्स्ट पार्ट में है आलू लेना है। तो मैंने एक मीडियम साइज़ का छोटा सा आलू लिया है जिसको मैंने डाइसेस में काट कर पानी में डाल कर रखा है और अब मैं इसे ग्राइंडर जार में डाल रही हूँ। इसी के साथ इसमें फ्लेवर देने के लिए आप ना एक हरी मिर्च डालिएगा और इसी के साथ आपको इसमें तीन चार लहसुन की कलियाँ डालनी हैं। अगर लहसुन नहीं खाते हैं तो अवॉइड करें। और अब ये जो मिक्सचर आपने इसे बनाकर रखा है ना, जो आपने अच्छे से मल लिया है घी डालकर, यहाँ पे आपको एक छन्नी लेनी होगी और ये जो आलू का मिक्सचर है ना, इसे हमें डाल देना है और छान कर डालना है, जिससे जो जो पानी या जो पल्प है ना, वो हमें चाहिए और जो भी पार्टिकल्स रह जाते हैं वो ऊपर छन कर हटा देना है हमें। तो बस इसी तरह से थोड़ा थोड़ा करके डालते जाना है। आप चाहे तो एक बार पूरा छान कर थोड़ा थोड़ा करके डालें। मैं यहाँ पे छन्नी पे रख कर डालती जा रही हूँ और जितना ज़रूरत पड़ेगा उतना डाल लूँगी। तो एक छोटा सा आलू का ना फ़ौरन आप बनाकर इसमें इस तरह से डाल सकते हैं, जिससे जो आलू का इसमें फ्लेवर आ जाता है तो मटरी ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो बस यहाँ पे इसे हमें डाल देना है और जितना ज़रूरत है उतना ही डालें और डाल कर इसे अच्छे से गूँथ लें। बिल्कुल जिस तरह से हम समोसा वगैरह के लिए डो बनाते हैं ना, वैसे ही चाहिए, बहुत ज़्यादा लूज़ या बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं चाहिए, मीडियम सा रहेगा, मीडियम सॉफ्ट सा। तो देखिए हमारा डो ना बिल्कुल अच्छे से लग चुका है, इसमें ज़्यादा नहीं पड़ा है ये। और अब इस तरह से हमें इसमें डालकर अच्छे से गूँथ लेना है। आप अगर का, अगर आपका मिक्सचर बच जाता है फ्रेंड्स तो आप ना उससे कुछ नाश्ता बना सकते हैं या तो उसका आटा गूँथ सकते हैं घर में नॉर्मल रोटी या चपाती बनाने के लिए। तो बस यहाँ पे देखें हमारा ये जो डो है वो लग चुका है। इसे पाँच मिनट का रेस्ट देते हैं जिससे ये डो बहुत अच्छा सेट हो जाए। देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और ये जो मटरी बनाने का डो है ना, थोड़ा एक बार दो बार और अच्छे से हमें पंच लगा लेना है जिससे ये नरम हो जाए और अच्छा ढल चुका होता है तो सॉफ्ट भी हो जाता है। अब इसकी हमें छोटी छोटी सी लोइयाँ बनानी है तो बिल्कुल पूरी जैसी या पूरी से भी छोटी आप ना लोइयाँ बना लीजिएगा और सारी लोइयों को बनाकर रख लीजिएगा।
और अब इसकी जो मटरी बनानी है उसको बनाने के लिए आपको करना क्या है कि एक एक लोई लेनी है, इसको बेलन पे थोड़ा सा बड़ा कर लेना है इस तरह से जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। और सारी पूरियाँ जो है आपको इसी तरह से बेल लेनी है। आप चाहे तो एक बड़ी सी रोटी बेल कर भी इसको छोटा छोटा काट सकते हैं, मर्ज़ी आपकी है, नहीं तो आप अलग अलग से भी इसको बेल सकते हैं जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। इस तरह से जब ये पूरी बेल जाती है फ्रेंड्स तो हमें ना लेना है घी और घी इसके ऊपर लगा देनी है। घी ही लगाइएगा क्योंकि रिफाइंड ऑयल से इतना खस्ता नहीं बनेगा ये। और अब घी लगाने के बाद में थोड़ा थोड़ा हमें इसके ऊपर ना कॉर्नफ्लावर छिड़कना है। तो यहाँ पे कॉर्नफ्लावर की वजह से ना बहुत ही इसमें लेयर्स खुलेंगी और बहुत अच्छा सा फ्लेकी बनेगा ये। अब इसको हमें फोल्ड कर देना है नमक पारे जैसा। तो मैं यहाँ पे सिंपल जो सर्कल बनाया है ना उसको बस ट्रायंगल में फ़ोल्ड कर दे रही हूँ। और देखें इस तरह से बहुत ही अच्छा सा शेप भी आ जाता है और फटाफट ये मटरियाँ बन भी जाती हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। तो इसी तरह से आपको भी सारे बना लेने हैं। तो बस फ्रेंड्स देखें इस तरह से जब मटरी फोल्ड हो गई है तो अभी इसे थोड़ा सा बेलन से बेल कर फ्लैट कर लेना है, जिससे ना ये अच्छे से पकेगा, ऑयल में अच्छे से कुक होगा और कच्चा नहीं रहेगा और साथ ही बहुत ही ज़्यादा खस्ता भी बनेगा। तो बस इसी तरह से आपको ना सारे के सारे बेल लेने हैं और बेल कर तैयार कर लेना है। फ्रेंड्स, एक तरह से और मैं आपको मटरी बनाना बता रही हूँ जिसमें जो फ्लेवर दिया है मैंने वो बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैं चाट मसाले का फ्लेवर दे रही हूँ इसको चटपटा बनाने के लिए। तो अगर आपको मटरी थोड़ी चटपटा अच्छा लगता है तो आप चाट मसाला भी अंदर में डाल सकते हैं। इसी तरह से हर पूरियों पर मैंने घी और कॉर्नफ्लावर छिड़क लिया है, उसके बाद में चाट मसाला स्प्रिंकल किया है और चाट मसाला इसके ऊपर लगा कर इसी तरह से फोल्ड कर ले रही हूँ ट्रायंगल में और फिर बेलन से बेल लूँगी। जब ये सारी मटरियाँ बन गई हैं तो हमें ऑयल गरम करना है। ऑयल बिल्कुल मीडियम हॉट गरम कर लीजिएगा और जब तेल अच्छा सा गर्म हो जाए तो इसमें एक एक कर कर मटरी आपको डाल देनी है। और मटरियाँ जब जैसे ही सिकने लगेंगी ना फ्रेंड्स, सतह पे आ जाती हैं, सरफेस पे फ्लोट होने लगती हैं और जब स्टार्टिंग में डालेंगे तो ये नीचे बैठ जाती है। तो ये पहचान है कि आपका तेल का टेम्परेचर बहुत अच्छा है और इसे बहुत अच्छे से सेक लेना है आपको। तो हल्का हल्का स्टर करते रहें एक दो मिनट बाद में और देखेंगे कि कलर आता जा रहा है। तो फिर फ्लेम लगातार हाई रखिएगा और हाई फ्लेम पे ही आपको मटरियों को फ्राई करना है, फ्लेम लो नहीं करना है। तो थोड़ा स्टार्टिंग में धीमी आंच रखकर इसे फ्राई करेंगे ना तो अंदर तक सिक जाएगा, कच्चापन ख़त्म हो जाएगा, साथ ही ये खस्ता भी बनेगी और परत भी इसकी खुलने लगेगी। तो अगर आपको खस्ता परतदार मटरी बनानी है तो इस ट्रिक को फॉलो कीजिएगा और घर पे बहुत ही आसानी से फ्लेवर वाले चटपटे मज़ा मसालेदार टेस्टी से परतदार खस्ता मटरी बना सकेंगे आप, बिल्कुल मार्केट जैसा। तो देखिए फ्रेंड्स, सारी मटरियाँ हमारी फ्राई हो गई हैं, गोल्डन सा कलर आने तक मैंने फ्राई कर लिया और बहुत ज़्यादा टेस्टी है, लाजवाब सा है और घर में आप इसे बनाकर ना महीनों स्टोर कर कर रख सकते हैं, डब्बे भरकर ठंडा हो जाए तो रख लें और ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। चलती फिरती भूख के लिए, बच्चों को टिफ़िन में देना है कभी-कभी या तो चाय के साथ खाने के लिए ये मटरी परफेक्ट है और घर पे बहुत ही ईजिली आसानी से कम मेहनत, कम पैसे, कम बजट में बनाकर तैयार कर पाएंगे आप और मार्केट से कहीं ज़्यादा टेस्टी भी लगती है। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लग रही है लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। एक बार ट्राई कीजिएगा और बनी कैसी मुझे ज़रूर बताइएगा। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम, तब तक अपना अपनी फैमिली का रखें बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.